आज हम बनाएंगे चिकन चिली, यकीन मानिए ये चिकन चिली इतनी स्वाधिस्ट बनती है कि आप इसके बाद रिस्टोरेंट से मंगाना या स्वेगी या जुमेटो करना भूल जाएंगे, बिल्कुल घर में बनाएंगे इसे, इसका टेस्ट इतना अच्छा आता है कि जो भ देखिए, कितना खुबसूरत लग रहा है ये, उतना ही डिलीशेस भी है ये और घर के बनेवी चीज की तो बात ही कुछ और है, तो चलिए देखते हैं कि इसमें क्या क्या इंग्रेडियन लगते हैं और ये बनता कैसे है, इसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है 500 ग्राम चि अब इसमें हम मिलाएंगे कुछ चीज है जैसे आदा चमच नमक, साथ साथ आदा चमच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, इसके साथ साथ हम मिलाएंगे एक चोथाई चमच काली मिर्च का पाउडर, और एक चमच लैसुन अधरक का पेस्ट, और ये है एक बड़ा चमच सकते है और इसके बाद हम मिलाएंगे एक बड़ा चमच, सोया सास, मैंने बिलकल गंदा कर दिया इसे, तो पहले इसे साथ कर लेते हैं, अब इसके बाद हमें इसमें मिलाना है थोड़ा सा सिर्का एक टी स्पून सिर्का मिला लेंगे और इसे मिलाने के बाद हमें इन सारी चीजों को खुब अच्छी तरह से मिलाना है ताकि चिकन इन सब ही सौसेज से और मसालों से अच्छी तरह से कोट हो जाए तो खुब अच्छी तरह इसे मिला ले एक बार चिकन कोट हो जाए तो इसे हमें थोड़ी देर के लिए मैरीनेट होने के लिए रखना है तो इसे हम करीब आदे घंटे तक मैरीनेट होने के लिए रख देंगे धाक करके अब हम तयार करेंगे कॉन फ्लार की सलरी और इसमें मिला देंगे थोड़ा सा पानी करीब आदा कटोरी पानी मिला ले और उसमें कॉन फ्लार को अच्छी तरह से घोल ले कॉन फ्लार में जब हम पानी डालते तो वो नीचे बैठ जाता है तो खुब अच्छी तरह से नीचे से खुरच करके और बढ़िया से घोल ले कॉन फ्लार घोल जाए तो हम इसे अलग रखेंगे अब हम एक छोटे से बोल में फोड़ लेंगे एक अंडा अंडे को हमें चिकन में मिलाना है और इसे डिरेक्ली भी चिकन में मिलाए जा सकता है लेकिन कई बार अंडे खराब निकल जाते हैं तो चिकन भी खराब हो जाएगा इसलिए मैं इसे अलग से एक बोल में फोड़ करके हलका सा फेट ले रही हूँ और इसे अब अलग करूंगे चिकन हमारा मारिनेट हो गया है इसमें हम डालेंगे दो बड़े चमच कॉन फ्लार के और दो बड़े चमच मैदा के साथ-साथ हम इसमें डाल देंगे ये फिटा हुआ अंडा और अब इन सभी चीजों को फिर से हम अच्छी तरह से मिला लेंगे ये जो हमने कॉन फ्लार और मैदा डाला है ये चिकन के जो पीसेज हैं उनको जब हम फ्राई करेंगे तो उसको थोड़ा सा क्रिस्पिनस देंगे और वो अच्छी तरह फ्राई भी होगा और सासा चिकन चिली वाला टेस्ट भी उसमें आएगा ये देखिए कॉन फ्लार मैदा और अंडा अच्छी तरह से चिकन में कोट हो गया है तो अब हमें आगे का प्रॉसेस करना है यानि कि हमें इन चिकन पीसेज को अब बिल्कुल डीप फ्राई करना है तो उसके लिए हम लेंगे एक कड़ाई और उसमें गरम करेंगे रिफाइन ओयल और एक के करके सारे चिकन के पीसेज को हमें इसमें डालना है लेकिन पूरा एक बार में नहीं जा पाएगा तो आधा अभी मैं डाल रही हो इसमें और फिर इसे हमें उलट पुलट करके गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेना है जादा टाइम नहीं लगता इसमें और चिकन को पकने में भी जादा टाइम नहीं लगता लेकिन फ्राई करते हुए आप इसे मीडियम फ्लेम पे फ्राई कीजिए ताकि चिकन किसी भी तरह से कच्चा ना रहे देखें कितना सुंदर कलर आ रहा है इसका इसे अभी और हम ब्राउन करेंगे बहुत ही प्यारा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है और अब तक ये चिकन भी पक चुका होगा तो बस अब इस लौट को हमें निकाल लेना है ताकि हम आगे के लौट को भी फ्राई कर सकें इसे निकालने के लिए हम दूसरा वाला जारा ले लेते हैं ये इस तरह की जाली वाला ताकि इसके अंदर जितना भी ओईल हो एक्स्ट्रा वो निकल जाए ड्रेन हो जाए इन्हें हम पेपर नैपकेन या किचन टौवल पर निकाल लेंगे और पहले लौट की तरह ही हम दूसरा लौट भी तल लेंगे तो यह हमारा दूसरा लौट भी तल चुका है यानि सारे चिकन के पीसे तल चुके हैं आप देखें कितने प्यारे दिख रहे हैं ये इन्हें भी निकाल लेते हैं और फिर हम तयार करेंगे इसकी ग्रेवी आप चाहें तो इसे सुखा भी बना सकते हैं लेकिन मैं आज ग्रेवी वाला चिकन चिली बना रही हूँ इसे बनाने के बाद मैं आज नूडल्स भी बनाने वाली हूँ और उसके साथ ही हम इसे खाएंगे हग का नूरस बनाओंगी जिसकी रेसिपी मैंने पहले से डाली हुई है और ये देखें ये सारे चिकन पीसे फ्राई हो गया है तेल हमने कम कर लिया है और उसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच कटा हुआ लहसुन बारी कटा इसे थोड़ी देर भूनेंगे करीब 30 सेकेंड तक और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक इंच अद्रक का टुकडा जो की हमने कदुकस कर लिया है इसे भी 10 से 15 सेकेंड सौटे कर लेंगे और ये मैं डाल रही हूँ दो हरी मिर्च जिसे मैंने तिर्चा तिर्चा काट लिया है टुकडो में इसे भी 10-15 सेकिंड तक ही हमें सौटे करना है और उसके बाद हम डालेंगे प्याज और शिम्ला मिर्च, दोनों को हमने क्यूब्स में काट लिया है और प्याज के हमने जितने भी लेयर्स थे उन्हें निकाल लिया है, देखिए शिम्ला मिर्च और प्याज इकी तरह से क्यू काम हम यहां पर कर रहे हैं वह सारा हाई फ्लेम पर करें बिल्कुल लो फ्रेम नहीं करना है चुकि हमें इसे सौफ्ट नहीं करना है इसे क्रंची ही रखना है बस थोड़ा पका लेना है प्यास थोड़ा 15 सेकिंड भूनने के बाद मैंने डाल दिया शिम्ला मिर्च और इसे भून लेंगे फिर से जादा नहीं 15 से 20 सेकिंड ही भूनना है एक बार यह दोनों थोड़े से भून जाएं हलके से पक जाएं बहुत जादा सौफ्ट ना हो तो हम इसमें डालेंगे तरह तरह की सौस तो सबसे पहले इसमें डालेंगे आधे चमच काली मिर्च का पाउडर उसे थोड़ा चला लेंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चमच सोया सौस एक बड़ा चमच ही चिली सौस और एक बड़ा चमच ही शेजवाज सौस और एक छोटा चमच सिर्का इस बार मैंने जो सोया सौस था उसे भी छोटे बोल में ले लिया चूकि व वो बहुत ही मैसी हो गया था उस समय, अब हम इसमें डालेंगे पानी, आपको जितनी भी ग्रेवी रखनी हो उसके हिसाब से पानी डालें, अगर आपको ग्रेवी नहीं रखनी तो बिल्कुल आधा से एक कटोरी ही पानी डालें इसमें, अब हम इस ग्रेवी को उबलने और जैसे ही इस gravy में उबाल आ जाए हम इसमें डालेंगे आधा चमज नमक, ध्यान रहें जादा नमक इसमें नहीं डालना है क्योंकि जो हमने सोया सॉस इसमें डाला है उसमें भी नमक होता है, तो ध्यान से नमक डालना है, अब इसमें सारे chicken के pieces को डाल देना है, जो हमने fry कर के रख सकते हैं और snacks की तरह भी खा सकते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं वो, तो यहां हमने सारे pieces डाल दिया है chicken के और इसे थोड़ा चला लेंगे, लेकिन आप देख रहे होंगे कि gravy जो हमारी है वो बहुत पतली है, तो उसे हमने थोड़ा गाड़ा करना है, तो उसका उ जालेंगे, और फिर धीरे धीरे यह जो corn flour का slurry है, इसे हमें इस gravy, उबलती gravy में डालना है, एक साथ पूरा ना डालें, बहुत जादा गाड़ा हो जाएगा, इसलिए धीरे धीरे डालें और जितनी भी आपको consistency जैसी भी चाहिए, उतना इसे बना लें, तो अभी मुझे य लग रहा है, इसलिए मैं थोड़ा और डाल रही हूँ, और इसे फिर से चलाते हैं, यह देखिए, अभी भी थोड़ा पतला दिख रहा है मुझे, इसलिए थोड़ा सा corn flour और डालूंगी, जो उसकी slurry हमने बनाई है, तो उसे हम थोड़ा सा और डालेंगे, और अब शायद यह ठीक हो जाए, कितना खुबसूरत लग रहा है अब देखिए, और एक बार इसे बना के जरूर देखिए, आप एक बार बनाईएगा, और बार बार बनाईएगा, और उसके बाद मुझे याद जरूर कीजिएगा, कि यह रेसिपी आपने यहां से सीखी थी, इस रेसिप बैक भी दीजिएगा, मैंने हीट को थोड़ा लो किया है, बस थोड़ी देर के लिए, ताकि चारो तरफ से इसे एक जगे कर लूँ, और यह ग्रेवी भी देख लूँ, चेक कर लूँ, और मुझे लग रहा है कि अब यह बिल्कुल सही हो गई है, बिल्कुल तयार हो चुक है, तो हीट को आफ कर देना है, तो हमारी बहुत ही डिलिश्यस चिकन चिली तयार है, बिल्कुल यमी, तो इसे एक बार बनाएए, और ट्राइ करके देखिए, वीडियो अच्छा लगा हो, तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पे नए हों, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह की रेसिपी इस डली हुई भी है, और और भी डालती रहोंगी, हमारा साथ दीजिए, सपोर्ट कीजिए, ये जो चिकन चिली है, इसे हाका नूडल्स के साथ खाने में बहुत अच्छा लगेगा, तो हाका नूडल्स का भी लिंक मैं दे दूंगी, उसे जरूर ट् आई बटन में भी वो लिंक मिल जाएगा, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और रेसिपी के साथ तब तक के लिए, थैंक्स पा वाचिंग, नमस्कार